अब रोने से क्या होगा, मैं हमेशा कहती हूँ ना, कि पैसे हमेशा साबून की डिब्या के पीछे या तक्की के कवर में रखने चाहिए लेकिन आज ही मैंने अपने तक्की का कवर दोने में डाला मारी रे, लेकिन एक बर मुझसे पूछाता होता गटू भाई, मेरे पास चार-चार तक्की के कवर है और एक में तो जेब भी है, आपके तक्की की कवर में जेब है मानव के बब अपना पूरा ना कुर्ता पैन नहीं रहे थे ना, तो मैंने वो कुर्ता फाड़कर तक्की का कवर बना लिया और वो कुर्ते में जेब थी ना, वो तक्की के कवर में आ गई काश आपने अपने पैसे उस जेब में रखे होते कटू, रो मात बेबी इतनी बड़ी प्रब्लम हो गई तो रोना तो पड़ेगा ना मुझको कटू, लोगों के पास इसे बड़ी-बड़ी प्रब्लम्स है देख मलाई की बीवी को, नहीं गंभीर बीमारी है उसे है वो फूल स्टॉप में गई है ना, वो माड़ी रे फूल स्टॉप को मामे है हाँ, को मामे उसका ब्रीन डेट हो चुका है बेबी देख तो मले को प्रब्लम हो गई थी तो वो भी रोय था ना, उस दिन ओफिस में तो भी मेरे साथ प्रब्लम हो गई है तो मुझको भी रोना पड़ेगा ना एना मिनाक्षी बाभी हाँ आप रोनी चे गटू भाई रोनी से मन हलका हो जाता है चलिए मैं भी आपका साथ देती हू रोने में उम्सूरिय देवताय रभूमाय शांताई हाँ हाँ, साब बदकिसमती से वो मेरा ही भाई है वो रद्दी बला हाँ, रद्दी, कूडा, कबाडा यही घट्टा कर सकता है वो और कुछ नहीं कर सकता नालाक अर्विन क्या? क्या नाम बताए आपने? अर्विन? नहीं, सिर्फ अर्विन नहीं जच रहा उसके पहले आपने क्या खा? नालाय अर्विन जरा जोर से बोले, मुझे ठीक से सुना इन देता बुले ठीक से सुना इन देता या जान बूज कर दुबारा सुनना चाहता है और तुम्हें शर्म नहीं आती अपने भाई को नालाइक कहते हुए बेचारा पूरा दिन महनत करके रद्धी कठा करता है और कमाता है अरे ऐसी कमाई का क्या फैदा घर में खर्चे के लिए एक नया पैसा तो देता नहीं है अच्छा तो उसका ना मेंवल रख दो अरे लो व विया क्यों था अब उसमें कुछ जरूरी इंफरमेशन है अब एक काम कीजे ना ये पचास रुपे रखिये वैसे भी उस डारी के आपको कोई पांच रुपे भी नहीं देगा ठीक है ठीक है देता हूँ इसमें तो नहीं है क्या कट्व ने इसमें जो दस हजार रखे थे वो अरे कैसे पैसे अच्छा अब तुम कोऊगा के पैसों के बारे में तो आपको कुछ नहीं वालो अरे मुझे पैसे वासे के बारे में क्या मालूम और अभी तो आप कह रहे थे कि उसमें इंफोर्मेशन थी लेकिन पैसे भी थे एक मिट बाओ जी आपको क्या लगता कि पैसे मेरे भाई ने चुराएं बाई साब हम गरीब आद में जिरूर हैं लेकिन किसी के हराम के पैसे आप क्या सुचते हैं आप मेरे भाई को कुछ भी कहते रहेंगा और में सुनता रहूंगा आप इजा केला मत समझे इसका बड़ा भाई अभी जिन्दा है तू डर मत थोड़ी देर पहले उससे नालाइक कह रहे थे और पैसों की बात आई तो तुमारे अंदर का बड़ा ब पैसे दिये थे और डारी देने से पहले उसको चेक करनी चाहिए थे कल को भंगार में तीजोरी दे दोगे और बोलोगे उसमें लाखों उपैसे मेरे को पैसे के बार में कुछ नहीं मालूँ क्या कर लो गया है मोटा बाई चली अरे पर सुबोध गट्टू के पैसे अरे मो अरे आपको क्या लगता है मैंने उनसे जूट बोला हा लेकिन अपने बड़े भाई से जूट मत बोल चल निकाल मालू मैं तेरे लिए मैंने उनसे जगडा किया और उनसे कभी प्रेस नी करेंगे चल निकाल निकाल अरे मैं सच मुछ कह रहा हूं मेरे को पैसे के बार में कितनी मौस्त हल्मेट लेने वाला था मलू मैं मैं अरे तभी तो मैं कहता हूं पैसे पेटिकोर के जेव में रखने का जब मैं जब मैं स्टेशों के लिए जाता था ता ना तो सब पैसे ऐसे पेटिकोर के जेव में रखता था इसे स्पेचिल जेव में नहीं है न मेरे पास पेटिकोर तो कोई बात नहीं मैं आपको पेटिक गटटू बाई गटटू बाई तूशांत हो जा तुझे एक काम कर अभी जाकि बच्चों के साथ केल अच्छा जाहिए जाहिए गटटू बाई उपर किदर जा रहा है सब बच्चे वाड़िया सब के जान में आम तोड़ने का है आई लाग, मैंने बोला था जैता लिको की उदर जाओगे ना तो मुझको लेके गा ना तो भी नहीं लेके गा, जब क्यों लोग को मालूम है की मेरे पैसे खोगे है प्रविन भाई सही बोलते है, पैसे नहीं तो कोई नहीं यार नहीं नहीं गटुबाई, बोलो कहीं नहीं गए उपर होगे, देख जा उपर उपर, इतने बड़े बड़े डंडे गए गए गटुबाई और मैंने उनको बोला भी है, खटे आम लाना, आज मस्तवे के आचार बनाऊंगा डिम्पल के पपा के लिए वेरी बड़, वेरी बड़, मैं छोड़ूंगा नहीं उन लग को, और वह आम भी दरूर आला इसे, मोटे मोटे आम लाना, आचा, तो छूप रहता तो तेरा क्या चाहता, अचार ओम सूर्य देवता प्रकोपाय शांत ये नमहा, ओम सूर्य देवता प्रकोपाय शांत ये नमहा, ओम सूर्य देवता प्रकोपाय शांत ये नमहा, दस हजार ने तो परेशान कर दिया, गट्टू के ही जाने थे, अच्छा मैं दे रही उसे दस हजार, तो ले नहीं रहा है, उपर से राजा उसने एक और आग लगा दी उसे बता दिया के बच्चे आम तोड़ने गया है और उसे नहीं ले गया है अब वो जगड़ा करने गया है उनके साथ ये बढ़नी किसने खुली छोड़ी शायद मुझसे खुली रह गी होगी मुझे कवर अब करने की ज़रुवत नहीं है हां शिर्पा बाप ये गलती मुझसे हो गई थी आपको डाटना है तो आप मुझे डाटिए मैं नहीं चाहती के कोई और कवर अब करके मुझे पर महरवानी करें चलो पूरे घर में भले ही गट्टू के दस अजार का टेंशन हो कम से कम कीचन में तु कुछ अलग हो रहा है क्यों चल रहा है तुम दोनों के बीच कोल्ड वार बोलने से कोई फाइदा नहीं है बाँ शिल्पा मेरी बात कभी समझेगी नहीं अरे आप मुझे गलत समझ रही है भावी बाँ अक्चली गट्टू भाई बहुत रो रहे थी तो मैं उनका ध्यान पैसो की तरफ से हटाने के लिए उनके लिए शर्वत बनाने लगी अच्छ बाद में भी समझा सकते थे ना आप मुझे बताइए बाँ उन्हें उसी वक्त समझा कर इतना रूलाने की क्या जरुवत थी शिल्पा ने सही कहा लीला जब गलती हो तभी उसका एसास हो तो आगे से गलती नहीं होती ठंडे लोहे पर चोट करने का कोई फाइदा नहीं होता इसमें इतना हसने की कोई बात नहीं है थोड़ी सी हसी निकल गई भाबी लेकिन मेरे हसने का मकसद वो नहीं है जो आप समझ रही है हाँ, आजकल तो मैं हर बात गलती समझती हूँ, क्या करो, मुझमे तो समझ है ही नहीं ये बात तुम्हें भी मानती हूँ, लीला बाब अब जगडा करने के ज़रूरत नहीं है, वैसे भी घर में बहुत तनाव चल रहा है चलो चलो खाने का टाइम हो रहा है ये प्रवीना की कमी मुझे महसूस नहो, उसके लिए इतनी मैनत कौन कर रहा है क्या बाब? ये दही फ्रीज में से निकाल कर यहां किसने छोड़ा है उसे मत देख लीला मुझे देख, मैने तुझे सवाल पूछा है शिर्पा, तु बोल मैने तु नहीं रखा बाद सीधा मेरा नाम क्यो नहीं लेती, इंडिरेक्टली क्यों बोल रही है मैं फिर करना समझ रही है, मैं तो सिर्फ समझती हूँ, हाँ खाट समझी है ओ माइ गॉड़ क्या हुआ इसमें इतनी सारी चीटिया है मैं तेरा क्या करूँ लीला? अब ही इसमें सचमुच चीटिया हैं बस शिर्पा बाब मुझसे ये छोटी सी गल्ती हो गई ये छोटी सी गल्ती है बहुत बड़ी गल्ती हुई है मुझसे मैं कट्टू भाई के लिए शर्वत बनाने के बाद उनका दिल बहला रही थी इसलिए भूल गई दही वापस रखना फ्रिज में वो बहुत रो रहे थे मुझसे देखा नहीं गया उनका रोना बाह। मैं क्या करूं बाह। मैं हूँ ही इमोशनल मेरे पापा ने मुझे डॉक्टर थोड़ी बनाया है कि मैं हमेशा प्राक्टिकल होके सोचू और गट्टू भाई को समझाओं कि पैसे यहां रखने चाहिए पैसे यहां नहीं रखने चाहिए शिल्पा को ताने मारना छोड़ और अर्विन के हां हां से कैसे बचा जाए इसके बारे में सोचू शिल्पा दही फेग दे फेग क्यों देबा इसका फेस पैक बन सकता है हां हां दे दे इसे चलो खुशत फाइदा हुआ दही भार लखने का ओम सूरिय चलो असे पाइस ब्सक्राट कोड़्क ब्सक्रायन कृषिया प्ला है असे अच्नरी जोड़ एसности धुल्कुशा थ correction झो उड unters 탄es प्रकोब है आँ ठियिक के उस नव wr tutti तुमने मुझको बोला थाना कि आम तोडने को मुझको साहत मेला कि जाओंगे हां, तुछ चलिया ना, चलते हैं, चलिया तो अभी तक तुमने आम थोड़े नहीं है गट्टू काका, आपके बिना आम थोड़ी केसे सकते हैं हाना सलोनी हां हां चलिया, चलिया, चलिया हम, एक मिंट, एक मिंट लेकिन तो फिर तुम लोग इधर चुप-चुप के क्या कर रहे थे नीचे बेट के? प्लानिंग! प्लानिंग कर रहे थे गडू काका! कितने आम तोड़ने, किस तरफ भागना है? सारी तयारी हो चुकी है! चले-चलो, आम तोड़ दे! आच चुछ! पेस-पैक का नाम लेने के क्या जरू थी, शिल्पा? मैंने तो ऐसे रहे नॉमली बोला था, भावी, और सही है, ना? दही वेस क्यू करे? फेस-पैक तो बनाई सकते हैं ना हम? गलत, तुने हम शब्त का इस्तिमाल बिल्कूल नहीं किया था! तुने सिर्फ इतना कहा था कि फेस पैक बन जाएगा और सब चानते हैं इस घर में के फेस पैक सिर्फ मैं लगाती हूँ नहीं भाबी, पैक मैं भी लगाती हूँ याद कीजे, जब हम पारला वेस वाले घर में जा रहे थे बेबी वेन रक्षंदा खान को मिलने गई थी हम दोनों ने पैक लगाया था, याद कीजे हाँ, तू भी लगाती है मगर इस बार जो तुने फेस पैक के बारे में कहा उसका इशारा सिर्फ मेरी तरफ था चलपा नहीं भाबी, अच्छा ओ माई गॉड करके इतनी जोर से चिदलाने की क्या जरौती जैसे दही की अंदर चीटिया नहीं मगर मच दिखाई दे गए हो अरे अचानक से इतनी सारी चीटिया दिखके तो अपने आप ही निकल गया भाबी मैंने जान बूश के तो नहीं आपको डाग दिया हाँ, देखा, मैं तो फिर से गलत निकली मुझे तो कुछ समझ ही नहीं है, समझदार तो सिर्फ तू ही है, है ना है ना नहीं भाबी, प्लीज प्रकोपाय शांति ये नमा है लो, इसमें तो एक भी आम नहीं है किदर करे इसा बाम कटू काका मुझे लगते है किसी ने तोड ली है ओ खोड़े, तुम लोग वापस आ गए चेताली, माना हूँ मेहूल, रुको में अभी आती हूँ जुरस्णा अरे शेतान लोग की तोली, मेरे सारे आम तोड दाले अब क्या पत्ते तोडने आये हो क्या अरे क्या नहीं तोड़े, मैंने देखा ये मेहूल माना को गदा बना कर उसके उपर चर कर आम तोड रहा था, हाँ अंटी में गदा नहीं गोडा बना था अरे चुप, जो भी हो लेकिन आम तोड रहा था कि नहीं, हाँ देख उस पोटली में सारे आम दबा के रखे हैं, हाँ अंटी, अब कुछ भी मत बोले, इसमें हाँ, इसमें इस्तरी के कप्डे है इदर ला इदर ला पोटली मेरे को दे, आरे दे इदर अच्छा, इस्तरी के कप्डे, हा तुम लोग ने चुप बोला, मेरे साथ में, यहाम नहीं तोड़े ज़ा नहीं नहीं, गट्टू काका हाँ, आम नहीं तोड़े दे मैं दो चेताली को कहा भी था कि हम गट्टू कागा को आम तोड़ने के लिए लेके जाते हैं पर उस ही नमना कर दिया चेताली तुने मेरे लिए ना बोला ना नहीं गट्टू कागा को नहीं लेके जानेगा चलेगा वेरी बैड, मैं अभी तुम लोग के साथ में कब भी बात ने करूँगा, कब भी बात ने करें अलोवे तुम लोग के साथ में उसे चास नहीं मिले कि तु वह बहुत अपसिट हो जाएगा, अरुविन उसके लिए कुछ और बना ले, अच्छा सा शिल्पा कहां गई है, कहां गई थी, क्या लाई है ना के पर राम डेरी है न अब बा, वहां से धाई ले आई हो, मोटा भे के लिए फटा फट चास बना देती हो दूद तो बाहर की चीज है ना बेटा, आई नो बा, लेकिन मैंने सोचा की दूद तो बाहर से आता ही है तो तो दूद हम किचिन में नहीं बना सकते ना, उसके लिए हमें गाय पालनी पड़ेगी जो पॉसिबल नहीं है इसलिए हम लोग दूद बाहर से लेकर आते हैं हाँ, लेकिन आज दही लेकर आई है, कल को पनीर लेकर आएगी और कहेगी दूद भी तो आता ही है ना हमारे गर में उसके बाद मलाइक ओफता लेकर आएगी कि ये भी तो दूद से ही बनता है ना हमाले रूल्स का क्या होगा बाफिर शिल्पा, रूल्स फॉलो करने के लिए होते हैं तोडने के लिए नहीं हो गया तेरा एक भी मौका तो छोड़ती नहीं है लीला बाहर की चीज़े अलाउड नहीं है ये बोल के तुन्हे उसे डाट तो दिया पर क्यों अलाउड नहीं है यह तो बता ठील एक खूशोड़ाण तो आसा है कि ओम शूर्यदेवताय प्रकोपाय शांत ये नमहाँ अ खुल्यदेवताय प्रकोपाय शांत ये नमहाँ देख शिल्पा, ऐसा नहीं है कि बाहर की चीज़ों से मुझे ऐलर्जी है दरसल बाहर के खाने पे मुझे भरोसा नहीं है पता नहीं हाईजिनिक होगा या नहीं दही बनाने के लिए दूद को ठीक से उवाला होगा या नहीं थोड़ी सी चीटियों के गिर जाने से हमने दही फेक दिया बाहर बाले फेकते होंगे पताने ही सुरक्षित रखते होंगे या नहीं आपकी बाद बिल्कुल करेक्ट है बाव लेकिन आज संडे है सब घर पे है तो मुझे लगा कि छास होनी चाहिए कभी-कभी बाद इमर्जनसी में रूल्स थोड़े बेंड नहीं किया जा सकते ऐसी कौन सी इमर्जनसी आ गई थी चाश नहीं पिएंगे तो नहीं पिएंगे मेरे बच्चो का बच्पन तो पानी पी के गुजरा है शिल्पा हमें तो यह कोशिश करनी चाहिए कि रूल्स बैंड नहोने पाए हम तो पांच साल से इस घर में नहीं रहिए ना इस घर के बाहर रहिए इसलिए जो जी में आये वो करने के आदट पढ़ गई हमें ऐसी सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल को